सर्वप्रथम आप थाना में आवेदन दिए हैं।
हाँ, इसकी सूचना ओपी प्रभारी मिठाई में आवेदन दिया गया है।
तो क्या सर इस पर कुछ कार्रवाई हुआ है?
नहीं, इस उनका कहना था, एक तो वो बोले कि आप आवेदन दे दीजिए, इसकी हम कोई रिसीविंग नहीं देंगे, हम जांच में जाएंगे।
तो जांच में अभी तक आई है क्या मठाई?
नहीं, मठाई का कोई अभी तक जांच में नहीं आया है।
तो सर ये चावल जो चोरी हुआ है तो इसकी सूचना आप ग्रामीण को भी दिए हैं?
हाँ, ग्रामीण को भी दिए हैं, सभी ग्रामीण को हमारे अध्यक्ष साहब भी हैं, इनको भी आज बुला के लाए और सचिव को दिए दिया गया है, सदस्य लोग करीब करीब गांव में बहुत लोग जान रहे हैं, सभी लोगों को ये सूचना है।
तो सर ये कब से मतलब चावल वितरण का समय था?
चावल वितरण करने का समय जो है एमडीएम साधन सेवी हमको तेईस तारीख को बोला कि आप पुराना जो चावल है उसको बांट दीजिए। तो चौबीस तारीख को हम बीआरसी में दे दिए रजिस्टर, उसको ठीक सत्यापन करने के लिए, चूँकि सत्यापन करने के बाद ही हम बांट सकते हैं। तो वो हमको चौबीस तारीख को सत्यापन करके मिल गया। तो पच्चीस तारीख को हम विद्यालय पहुँचे, विद्यालय में आए हैं और वो सारा रजिस्टर मंगवा के सब प्रक्रिया हम पूरा करके अब चावल बांटने ही वाले थे, तब तक हमको कोई बच्चा और रसोईया भी था, कहा कि सर वो तो गेट आपका खुला हुआ ही है। तब जा कर के दौड़ के देखे तो हमारा गेट सही में उसका कुंडी कटा हुआ है और चावल सब गायब है। तब हम इसकी तुरंत आवेदन बनाए और सर्वप्रथम हम ओपी प्रभारी मिठाई को ये सूचना दिए। उसके बाद यहाँ के एक दो ग्रामीण को बुला करके सारा चीज़ दिखाए।
तो सर यहाँ पहले क्वारंटाइन सेंटर चल रहा था।
हाँ, यहाँ डेढ़ महीना क्वारंटाइन सेंटर चला है। क्वारंटाइन सेंटर में अभी जहाँ पर हमारा चावल गायब हुआ है, जिस स्टोर रूम से, मध्यान्ह भोजन का चावल का स्टोर रूम वही है, उसको हम क्वारंटाइन के समय में वहाँ से चावल को हटा करके एनपीजीएल एक रूम है वहाँ पर हम रख दिए थे। और क्वारंटाइन जैसे समाप्त हुआ फिर चावल को उठा करके उसमें रख दिए और उसको ताला लगा दिए। और अभी तो स्कूल बंद था, बीच बीच में हम लोग आते भी थे तो अपना यहाँ अटेंडेंस बनाते थे, सब लोग सब स्टाफ यहीं अटेंडेंस बनाता था और यहीं घंटा दो घंटा बैठ करके हम लोग यहाँ से घर चले जाते थे। तो चारों तरफ तो ताला लगा हुआ था, तो वो देखने का हम लोगों को था नहीं, मैंने महसूस नहीं हुआ कभी उधर देखना चाहिए। यहीं से देखते थे ताला लगा हुआ था, हमको क्या मालूम कि ताला का कुंडी कटा हुआ है। ये तो जब बांटने की बारी आई तब हम देखते हैं ऐसा हुआ है। हमको लगता है कि चावल कोनो एक दिन में गायब नहीं हुआ होगा, बारी बारी से स्कूल बंद था, प्रत्येक दिन कुछ कुछ ले जाता होगा।
सर आपका शुभ नाम?
जय कृष्ण राम।
तो आप देख सकते हैं कि इस कोरोना जैसी महामारी में स्कूल से चावल गायब हो चुका है और आवेदन दिया गया है मठाई पुलिस शिविर को, लेकिन उस पर अभी तक कोई कार्रवाई ना कि आके यहाँ कोई पूछताछ की गई है। तो मैं रामानंद कुमार, कैमरामैन सविता नंदन कुमार के साथ।